बच्चों, हमने अपनी पिछली कक्षा में पाठ तीन के नए शब्द करे थे, उसके बाद हमने उसमें के शब्दार्थ करे थे और आज बच्चों हम उसी पाठ के वाक्य बनाएंगे, प्रश्न उत्तर करेंगे और कुछ पुस्तिका से, अभ्यास पुस्तिका से बैक एक्सरसाइजेस भी करेंगे। ठीक है, तो बच्चों शुरुआत करते हैं कि आज अपने कार्य पुस्तिका के कार्य की कि किस प्रकार आपको ये कार्य करना है। सबसे पहले बच्चों आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे लिखी है एक दिनांक, जो आज की दिनांक है चौदह पाँच दो हजार बीस। उसके नीचे बच्चों आप देख पा रहे हैं कि मैम ने यहाँ पे आज का दिन भी लिखा है, गुरुवार। गुरुवार में बच्चों आप देख पा रहे होंगे कि र में उ की मात्रा का उपयोग किस तरीके से होता है, ये और अक्षर की तरह नहीं होता है। र में सिर्फ र एक रा ही है जिसमें उ की मात्रा उसके पीछे लगती है। तो बच्चों ये बहुत जरूरी है ध्यान रखना, ये शब्द कई बार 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 आता है, तो इस बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। उसके बाद आप राइट हैंड साइड में कॉर्नर में देख पा रहे होंगे मैम ने लिखा है कक्षा कार्य, तो यानी यानी कि ये कार्य आपको अपनी कार्य पुस्तिका में करना है, नोटबुक में करना है। ठीक है, उसके बाद हम शुरुआत करते हैं पाठ तीन, मैं और मेरा परिवार, वाक्य बनाइए। पहला शब्द बच्चों आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है सम्मान। सम्मान का अर्थ मैं आपको पहले ही समझा चुकी हूँ और इसका आ, इसकी स्पेलिंग कैसे बन रही है ये भी मैं आपको समझा चुकी हूँ। आज हम इस शब्द को किस तरीके से एक वाक्य में पिरो सकते हैं और एक सुंदर वाक्य का निर्माण कर सकते हैं, ये देख ये देखना देखेंगे हम। तो हम बना सकते हैं, हमें अपने से बड़ों का सम्मान करना चाहिए। दूसरा शब्द बच्चों आप देख पा रहे होंगे इलाज। इलाज में इलाज का भी अर्थ मैं आपको पहले ही समझा चुकी हूँ। इसको अगर हम वाक्य में पिरोएं तो इस शब्द का एक बहुत सुंदर वाक्य बन सकता है, डॉक्टर हमारा इलाज करते हैं। तीसरा शब्द बच्चों दर्द। तो इस इसको अगर हम वाक्य बनाएं तो बना सकते हैं, मेरे पेट में दर्द हो रहा है। चौथा शब्द बच्चों आप देख पाएंगे देख पाएंगे और ये है शिक्षिका। शिक्षिका रोज आपका पांचवा शब्द है और छठा शब्द है नौकरी। तो बच्चों इन तीनों शब्दों का वाक्य में उपयोग आप स्वयं करेंगे और कार्य पुस्तिका में करेंगे और मैम को करके भेजेंगे। बहुत आसान शब्द हैं, इनके अर्थ तो आप जानते ही हैं और किस तरीके से एक simple short sentences, one line sentence आप बनाकर मैम को भेजेंगे। ठीक है, उसके बाद बच्चों ये तो हो गए वाक्य बनाइए। अब बच्चों हम करते हैं इसी पाठ के प्रश्न उत्तर। तो अब आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि मैम ने इसमें लिखा है पाठ तीन, मैं और मेरा परिवार। जब भी बच्चों आप कोई भी कार्य करेंगे पाठ तीन का या किसी भी पाठ का, तब आप उसकी हेडिंग, उस पाठ को आप बार बार लिखेंगे, ठीक है। नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न एक है, ईशा वंश की किताबों का क्या करती है? है ना, ये आपका पहला प्रश्न है जिसका उत्तर है, ईशा वंश की सारी किताबें लेकर इधर उधर कर देती है। बच्चों आप एक शब्द देख, बच्चों आप वंश में एक बिंदी देख पा रहे होंगे और व के व के और शाह के बीच में, तो ये बिंदी है इस वाले वर्ण अक्षर की, है ना, अंगा, ये इस वर्ण की बिंदी होती है, इसकी मात्रा होती है, ठीक है ना। तो अगर ये हम इसको हाइड कर दें, वा के ऊपर अगर हम इसको हाइड कर दें, व और शाही लिखें तो बनेगा वश, और इसके लगने से इसमें एक ना की साउंड इन दोनों के बीच में सुनाई देगी, वंश। व और श के बीच में वंश, अगर नहीं बिंदी हो तो वश और बिंदी हो तो वंश, यानी कि एक छोटी सी बिंदी का कितना बड़ा उपयोग है ये आप जानिए। बिंदी को ये समझ के मत छोड़ दीजिए कि छोटी सी बिंदी है तो इसका क्या मूल्य है। मूल्य बहुत बड़ा होता है बच्चों, अर्थ ही बदल जाता है किसी शब्द का। तो यह ध्यान ध्यान रखकर आप अपनी पुस्तिका में कार्य करेंगे, कार्य पुस्तिका में कार्य करेंगे। अब हम प्रश्न दो पर आते हैं। दादी के सामने क्या परेशानी आ गई है? क्या परेशानी आ गई थी बच्चों? उनके घुटनों में बहुत दर्द रहने लगा है। तो दादी के घुटनों में बहुत दर्द रहने लगा है, यही परेशानी दादी को आ गई है। तो यही इसका उत्तर बनेगा प्रश्न का। प्रश्न तीन बच्चों आप देख पा रहे हैं अपने स्क्रीन पर, वंश की बहन विद्यालय क्यों नहीं जाती है? वंश की बहन विद्यालय इसलिए नहीं जाती है क्योंकि वह सिर्फ दो साल की है। तो यही उत्तर आपको अपनी नोटबुक में लिखना है, ठीक है। चलिए बच्चों अब इसी पाठ के हम जल्दी से बैक एक्सरसाइजेस कर लेते हैं। चलिए बच्चों, यह आपकी हिंदी पुस्तिका का पेज नंबर 22 है, जिसमें हम सबसे पहले करेंगे बहुविकल्पीय प्रश्न। बहुविकल्पीय प्रश्न में बच्चों आपके पास तीन ऑप्शंस होते हैं, तीन या चार ऑप्शंस होते हैं, जिसमें से आपको एक सही उत्तर पहचानना होता है और उसमें आपने देखा होगा उसके सामने गोले बने हुए हैं, जो भी आपको उत्तर सही लगे उसके आगे आप उसको कलर भर सकते हैं। ठीक है, तो सही उत्तर का गोला भरिए। पाठ में कौन अपने परिवार के बारे में बता रहा है? अंश, वंश या यश? वंश, बिल्कुल ठीक। दूसरा देखिए आप, वंश की मम्मी किस विषय की अध्यापिका हैं? अंग्रेजी की, गणित की या हिंदी की? हिंदी की, शाबाश। दादाजी कहाँ घूमने जाते हैं? नदी किनारे, बगीचे में या सड़क पर? <laughs> सबको पता है इसका उत्तर, बगीचे में घूमने जाते हैं, बिल्कुल ठीक। अब आगे चलते हैं, मौखिक अभिव्यक्ति। मौखिक अभिव्यक्ति में बच्चों आप देख पा रहे होंगे, मौखिक मतलब आपको सिर्फ इसको लिखना कहीं नहीं है, बस आपको ये समझना है, इनके उत्तर देने हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इस पाठ में वंश कौन सी कक्षा का छात्र है? बिल्कुल ठीक, इस पाठ में वंश दूसरी कक्षा का छात्र है, तो कौन सी की जगह आप दूसरी बोलेंगे। वंश के परिवार में कौन-कौन लोग हैं? वंश के परिवार में दादा दादी, मम्मी पापा और एक छोटी बहन ईशा है। वंश की दादी के बारे में बताइए। तो बच्चों ये इस वाले प्रश्न का उत्तर आप स्वयं सोचिए, ठीक है। अच्छा, ये बच्चों जो मैंने आपको आज ये वाला कराया है बहुविकल्पीय प्रश्न और मौखिक अभिव्यक्ति, ये आपको अपनी हिंदी नोटबुक में नहीं करने हैं, ठीक है। आपको सिर्फ लिखित अभिव्यक्ति वाले क्वेश्चन करने हैं, क्वेश्चन आंसर्स, और ये, ये भी आपको अभी नहीं करना है, मैं बाद में कराऊंगी। उसके बाद आप व्याकरण की और ये आपको सिर्फ बुक में करना है, है ना। व्याकरण की और ये सब मैम आपको समझा चुकी हैं किस तरीके से करना है, ये आप लेकिन बुक में करेंगे, नोटबुक में ये भी नहीं करेंगे। ये बच्चों एक संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। ये आपको मैं जब सर्वनाम समझाऊंगी तब हम इस एक्सरसाइज को करेंगे। अभी आपको ना तो बुक में करना है ना आपको नोटबुक में करना है, ठीक है। ध्यान रखेंगे इस बात का।
इससे पहले भी जो पाठ था बच्चों, उसमें भी आपको संज्ञा के बारे में ऐसी ही एक एक्सरसाइज दी हुई है, बैक एक्सरसाइज, वो भी आपको ना तो अभी नोटबुक में करनी है ना आपको बुक में करनी है। ये बातों का आप ध्यान रखेंगे। रचनात्मक अभिव्यक्ति पे आइए। रचनात्मक अभिव्यक्ति ये आप कर सकते हैं बिल्कुल, ये आपका घर है, इसमें सुंदर रंग भरिए, बुक में ही करना है ये। अच्छा, इसके आगे ये आप सिर्फ केवल पढ़ने के लिए है। तो बच्चों यही काम आपको करना है बस। आज की कक्षा यहीं समाप्त होती है। जल्दी मिलते हैं दूसरी कक्षा में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए और काम करते रहिए।